नमस्कार, स्वागत है आपका tc boutique में। इस वीडियो में हम पूरे blouse की स्टिचिंग करेंगे और आपको बताएंगे आप बहुत ही अच्छी तरीके से blouse किस तरीके से बना सकते हैं ताकि फिटिंग उसकी blouse की बहुत ही बेहतरीन आए। तो ये सादा blouse है बिना अस्तर का, मैं आपको बता रहा हूँ कि किस तरीके से आप बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम अब वीडियो को शुरू करते हैं और यहाँ पर सबसे पहले डांटे डालेंगे और डांटे जो हैं वो बैक की डांटे डालेंगे। तो सामना अपना हटा देते हैं। तो जैसे कि हमने इसकी कटिंग का वीडियो अभी नहीं डाला, कमेंट करेंगे तो मैं उस पर भी वीडियो बना दूंगा। तो सबसे पहले आपको डांटे डाल लेना। डांटे जो हैं वो आधा इंच की, मतलब आपको डांट डालना है। आधा आधा इंच की पड़ेगी तो एक इंच की हो जाएगी, जैसे आधा इंच का मार्जिन लेके। और जितना मोड़ते हैं उतनी आपको डांट बिल्कुल सीधी सिलाई लगाना है, उसके बाद क्रॉस में ले जाना है। ऐसे ही इधर वाली भी आपको डाल लेना है। ये हमारी जो बैक है वो कंप्लीट हो गई सिंपल सा। अब हम सामने में डांटे डालते हैं। तो ये वाली जो डांटे हैं वो ऐसे ही पड़ेंगी जैसे बैक में पड़ती हैं। अभी हमने डाली तो जितना ये मोड़ेंगे उतना आपको सीधी डांट डालना, उसके बाद क्रॉस में हल्का करना है। और यहाँ पर टाँकी ज़रूर लगा लेना ताकि डांटे जो हैं वो खुले नहीं, क्योंकि ऐसे अगर आप काट देंगे धागा तो बाद में डांटे जो हैं वो खुल जाएंगी, तो इसका ध्यान रखना है। तो टाँकी ज़रूर लगाना है। अब यहाँ पर के डालना है, जो और डांट हो तो उसमें थोड़ा सा महीन हल सिलाई से डालें, क्योंकि सिलाई आपकी चटकना नहीं चाहिए, इसका ध्यान रखना है। अब ये साइड की डांट रह गई, इसको भी हमको डाल लेना है। ये हमारी डांटें पड़ गई। अब हम क्या करेंगे, इसको डबल करना है।
इसको बिल्कुल बराबर कर लें, गले को बिल्कुल बराबर रखना है, क्योंकि काटते समय हमको गले को बिल्कुल बराबर रखना है, वरना हमारा कम ज़्यादा भी हो सकता है गला, इसका ध्यान रखना है। तो इसलिए हमको बराबर करने के बाद इसको काट देना है। अब हम जो सामने की ताबीज़ बनाएंगे, मतलब सामने में जो बटन लगेंगे और काज बनेंगे उसके लिए, क्योंकि इसमें ये simple blouse है, इसमें काज बटन होंगे और हुकाई नहीं होंगी। तो हम आपको बताएंगे हुकाई वाला जो हिस्सा है वो किधर का बनता है, काज वाला किधर का बनता है। तो देखिए इधर साइड में काज बनेंगे, जिधर शर्ट में बनते हैं काज, तो काज अगर बन रहे हैं तो आपको इधर वाले में आपको बनाना है इसको, इस वाले हिस्से में काज बनेंगे जो हम बना रहे हैं इस समय। आपको इस तरीके से जड़ लेना है और अगर आप इस तरीके से मोड़ लेना है और एक इंच का ये मोड़ा है। और अगर आपको हुक लगाना है तो ये वाला जो हिस्सा है वो आपको उधर साइड में बनाना है उल्टे हाथ पे। तो हमारे इसमें काज बनेंगे तो काज वाली पट्टी हम ये बना रहे हैं। इस तरीके से हमने इसको बना लिया। अब हम इसको फोल्ड कर देंगे और कच्चा डाल देंगे इसमें, मतलब कच्ची सिलाई डाल देंगे इसमें, क्योंकि तुरपाई होगी ना, तो बाकी हमारी जब तुरपाई होगी तो उसके बाद कच्ची सिलाई खुल जाएगी। तो इतना काम हमारा कंप्लीट हो गया। ये काज वाली जो पट्टी है वो हमारी बन गई। अब ये बटन वाली है तो ये इधर बनेगी। ये भी एक इंच चौड़ी है। अब मान लीजिए आपको हाई वाला बनाना है, हुकाई करना है, तो इसका उल्टा बनता है। जो हुक वाली पट्टी है वो इधर बनेगी और हाई वाली पट्टी उधर बनेगी दूसरे हाथ पे, उल्टे हाथ पे। तो बस इतना फ़र्क होता है। तो इसमें बटन लगेंगे तो इस तरीके से हमने इसको बना लिया। अब जो हमको क्या करना है, अब इनको दोनों को इस तरीके से रख रखना है। तो देखिए हम बहुत ही आपको ऐसा तरीका बता रहे हैं जिससे जो है आपका जोड़ते समय कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो यहाँ पर क्या करना है, आपको कच्ची सिलाई डाल देना है थोड़ी सी। इससे क्या होगा, सामना आपका जब तक के लिए बंद रहेगा, क्योंकि आप नापेंगे अभी साइड अगर जब जोड़ेंगे तो सब नाप के रखना होता है, तो आपका इधर उधर हटना नहीं चाहिए बिल्कुल भी। तो इसलिए हमने ये सामने में कच्चा डाल दिया, बाद में अभी इसको हम खोल देंगे। तो कंधी जोड़ते हैं तो कंधी हम यहाँ पर पक्की जोड़ेंगे, तो इसलिए हम इसको जोड़ रहे हैं इस तरीके से। सबसे पहले इस तरीके से रखना है आपको, ये एक सूत की सिलाई लगा लेना है ताकि ये फुचरे वाला जो हिस्सा है वो अंदर को हो जाए।
उसके बाद पैर की सिलाई लगा देना है हमको। अब हमको इसको जोड़ना है साइड में। तो देखिए साइड जो है जितनी इधर बैक निकले इतनी इधर निकालना है, जितना सामना बिल्कुल बराबर निकालना है, इधर साइड में उधर साइड में। निकालने के बाद अब इसका चेस्ट है पौने बीस, तो पौने बीस के आधे हुए दस इंच में एक सौ कम हमको इस तरीके से रख देना है। अब जब बैक निकलती क्यों है, क्योंकि जो हम डांटे डालते हैं सामने में तो उसकी वजह से सामना हमारा थोड़ा कम हो जाता है, बैक इसीलिए हमारी निकलती है। तो पौने बीस यहाँ पर रख दिया हमने। तो पौने बीस का मतलब होता है उनतालीस चेस्ट है इसका। अब इसकी जो कमर है वो सत्रह इंच में एक सूत कम है, तो उसका आधा हमको रखना है, साढ़े आठ में आधा सूत कम बीच में, और इस तरीके से निशान लगा लेना है। अब निशान लगाने के बाद हमको इसको नीचे से मिला के और इस तरीके से रख के और जुड़ाई कर देना है सीधी बिल्कुल। अब उसके बाद हम कुटके लगा देंगे यहाँ पर, ताकि फुचरे वगैरह ना निकलें, क्योंकि ओवरलॉक वगैरह इसमें नहीं होती है blouse में। तो चाहे तो आप कर सकते हैं, बस ओवरलॉक चलती नहीं है ज़्यादा, तो यहाँ पर आप कुटके वगैरह लगा सकते हैं। तो अब हम इसको लगाते हैं। अब इससे क्या होगा, फुचरे वगैरह बिल्कुल भी नहीं निकलेंगे, हमेशा ऐसे ही रहेगा। अब उधर वाला जो हिस्सा है वो भी हमको ऐसे ही जोड़ लेना है। तो ये काम हमारा कंप्लीट हो गया। अब हमको इसको कच्चे को निकाल देना है। वैसे हम सामना इसको देखते हैं, यहाँ पर सेट करते हैं, तो अब देखिए हमारा कितना सिंपल तरीके से हो गया काम।
तो ये सबसे बेस्ट तरीका होता है। अब हमको क्या करना है, अब हमको बाजू चढ़ा लेना है। तो सबसे पहले हम नाप के कमर दिखाते हैं आपको। देखिए इतना तो हमारा फोल्ड होगा नीचे का, उसको हटा देना है। तो कितनी थी, सत्रह इंच में एक सूत कम, यानी कि सत्रह दूनी चौंतीस, चौंतीस में एक सूत कम लगभग। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से आए ही बिल्कुल कमर ठीक। अब हम यहाँ पर बाजू बनाते हैं। तो बाजू इस तरीके से रख के और हम सबसे पहले तुरपाई यहाँ पर करेंगे। तो ऊपर का हम फोल्ड कर लेते हैं। तो ऊपर आप पौन इंच फोल्ड कर सकते हैं तुरपाई के लिए। अब देखिए इसमें उल्टा सीधा होता है। तो ये देखिए गुलाई वाला जो हिस्सा है बैक का, इसको भी हमको इधर साइड में रखना है। ये वाला हिस्सा और इस ये वाला हिस्सा आमने सामने आना चाहिए। तो ये काम हमारा कंप्लीट हो गया। अब इसकी मोरी जो है वो है तेरह, तो इसको डबल करेंगे। तेरह के आधे हुए हैं साढ़े छः इंच। तो ये यहाँ से जुड़ेगा, यहाँ तक मतलब आएगा। और ऊपर साइड में जो है साढ़े तेरह, यानी कि साढ़े छः इंच रख देना है। ये हमने जोड़ दिया। अब इसमें भी कुटके लगा लेंगे वैसे ही। अब देखिए बहुत से लोग जो blouse जोड़ते हैं वो इसमें जोड़ते हैं, मतलब क्या बताएँ आपको, बाजू उसी पहले चढ़ा लेते हैं, साइड बाद में जोड़ते हैं। तो देखिए वो रेडीमेड वाला तरीका जो होता है उसमें प्रॉब्लम क्या आती है कि जब आप हाथ वगैरह ऊपर करेंगे तो साइड हमारी टंगती रहती है उस वाले blouse में। तो वो रेडीमेड में तो देखिए अलग चीज़ होती है, रेडीमेड तो वो तो जल्दी में बनाए जाते हैं तो, लेकिन सिविल में अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका blouse अल्टर होता रहता है। उससे क्या है, हाथ जैसे ही कोई ऊपर करेगा तो blouse की साइड जो है नीचे की वो टंगेगी हल्की सी काफ़ी, लेकिन गोल बाजू जब चढ़ेगी होएगी तो बिल्कुल नहीं टंगती है। तो इसका ध्यान रखना है। तो ये वाली बाजू देखिए इसमें नहीं चढ़ेगी, ये वाली बाजू इसमें चढ़ेगी, क्योंकि इसमें जवाबी वगैरह होती हैं, जैसे हमने बनाई है बाजू जवाबी में वैसे ही। तो इसको हम इस तरीके से रखेंगे और मार्जिन जो है इसका बैक में जाएगा आस्तीन का, और blouse का जो मार्जिन है वो बैक में करके इस तरीके से मोड़ देना है हमको और जोड़ से जोड़ मिला लेना है। और उसके बाद बाजू जो है वो हम चढ़ा देते हैं।
बाजू चढ़ाते समय नापते भी रहना है ताकि जो है आपका यह आर्मोर बिल्कुल सही आना चाहिए। कम ज़्यादा हो तो उसी हिसाब से आपको कम ज़्यादा करके अच्छे से आपको चढ़ाते हुए चले जाना है। अब हम डबल सिलाई कर देंगे। बाद में इसमें मुड्डे में ओवरलॉक कर लेना आप चाहें तो। तो ये बाजू जो है वो हमारी चढ़ गई, ये देखिए, और ये है हमारा सामने की तरफ। ओके, और दूसरी वाली भी ऐसे ही आपको चढ़ा लेना है। अब हम पाइपिंग निकालते हैं। तो पाइपिंग के लिए देखिए औरेब कपड़ा हमको चाहिए होता है। इस तरीके से आपको औरेब देख के और इसको काट लेना है। तो काटेंगे कितना, काटना है आपको डेढ़ इंच चौड़ा। डेढ़ इंच चौड़ा काटेंगे। बड़ा गला है तो चार चार पट्टियाँ काटें, छोटा गला है तो तीन पट्टियों में हो जाएगा। उसके बाद हमको जोड़ लगा लेना है क्रॉस में। क्रॉस में जोड़ लगाने से क्या होता है कि एक तो हमारी मजबूत रहती है पाइपिंग, दूसरी चीज़ क्या है पाइपिंग में एक जगह पे मोटापन नहीं आता है, क्योंकि अगर एक जगह पे मोटापन आएगा तो वो पाइपिंग वहाँ पर जोड़ पे अजीब सी लगेगी, तो फिनिशिंग नहीं आएगी। तो इसलिए हमको औरेब जोड़ लगाना होता है, मतलब औरेब तिरछे में जोड़ लगाना होता है। औरेब तो पाइपिंग होती है, जोड़ जो है वो हमको तिरछे में लगाना होता है। ये जोड़ लगाने के बाद आपको चिरमा कर लेना है आपको सारे जोड़।
इसको चिरमा करने के बाद अब हम इसको डबल करते हैं। डबल करते समय एक चीज़ ध्यान रखें, आपको और इस तरीके से करना कि ऐंठे नहीं। ये देखिए ऐंठ रहा है, ये चीज़ ऐसे नहीं रखना, आपको बराबर करके फिर इसको खींचना है। आप देखिए नहीं ऐंठ रहा है ये, क्योंकि अगर आप ऐंठता हुआ मतलब आपका पल्ला और जड़ेंगे आप इसमें पट्टी, तो आपकी पैपिन भी ऐंठती रहेगी, इसका ध्यान रखना है। तो वो मैं कभी डिटेल में वीडियो बनाऊंगा तो आपको बताऊंगा अच्छे से। और इसको जो पैपिन लगाए हैं तो इधर साइड में एक सूत छोड़ दें, मतलब बूट से एक सूत पट्टी हमारी इधर निकलती रहे। इससे क्या होगा, तो आपकी जो पैपिन है वो जब आप निकालेंगे तो उतरेगी नहीं सिलाई और ज़्यादा भी नहीं होगी। तो यहाँ पर इस तरीके से रखेंगे तो बिल्कुल ही परफेक्ट रहेगी सिलाई एकदम। और नीचे का जो blouse का पल्ला है उसको खींचना नहीं है, उसको ऐसे ही रख देना है। और जो पैपिन है उसको थोड़ा उसको खींच के हल्का सा रखना होता है। तो ये हमने पट्टी लगा दी। अगर पट्टी आपकी सही लगी होती है तो पैपिन भी बहुत ही अच्छी निकलती है। अब देखिए इतनी फर्स्ट क्लास तरीके से हम पैपिन निकालें तो यहाँ पर इस तरीके से रख के एक सूत की आपको पैपिन निकालना है तो एक सूत का ही मार्जिन रखना है, बाकी का मार्जिन छांट के फेंक देना है सीधा बिल्कुल। और ये छांटना ज़रूरी होता है वरना आपकी पैपिन अच्छे से नहीं निकलेगी, इसका ध्यान रखना है। तो पूरे में मतलब इसको छांट लेना है इसी तरीके से। अब जो है हम इसकी पैपिन को निकालते हैं। तो सिंपल था, इस तरीके से हमको रखना है। तो अब हम इसको निकालते हैं। तो इस तरीके से फोल्ड करना है। वो पीछे का हिस्सा हम इसलिए लगाते हैं ताकि इसको खींच सकें यहाँ से फिनिशिंग के लिए। तो यहाँ पर इस तरीके से आपको रख के और इसको सिलाई इसके जड़ में बिल्कुल लगाना है। तो कैसे रखना है इसको, इस तरीके से पकड़ना है, दबाव को अंदर रखना है और इसको कस कर टाइट करके घुमाना है, गोल करके और सिलाई लगाते हुए चले जाना है। इस पर मैं डिटेल वीडियो लाऊंगा और आपको अच्छे से एक ही बार में समझ में आ जाएगी। अब देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ पैपिन निकली है, है ना। ये देखिए, तो बिल्कुल ही फिनिशिंग के साथ देखिए ये निकली। इसी तरीके से आपको इसको निकालना है पैपिन को। और अब हम जो है इसको पूरी निकाल देते हैं। लास्ट में थोड़ा सा कपड़ा इस यहाँ पर छोड़ देना होता है अंदर फोल्ड करने के लिए, ताकि ये पक्का रहे यहाँ पर। ये हमारी पैपिन जो है वो निकल आई। अब हम क्या करेंगे, इसको हमको क्या करना है, अब देखिए बिल्कुल ठोस निकली है एकदम। इसको गोल करना है। अब गोल हम क्यों करते हैं, गोल करने के बाद प्रेस लगाएंगे तो बिल्कुल वहीं पे चपक जाएगी। गोल इसलिए करते हैं जो इसकी सिलाई जो दिख रही होती है थोड़ी थोड़ी सी, वो इस गुलाई करने से बिल्कुल भी सिलाई नहीं फिर दिखेगी, मतलब सिलाई दिखती ही नहीं है। ऐसा नहीं ऐसा लगेगा आपको कि सिलाई लगी ही नहीं है और पैपिन बिल्कुल गोल आई है। इतनी फिनिशिंग के साथ आएगी आपकी पैपिन और बाद में उस पर प्रेस लग जाएगी बिल्कुल ही। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से आई। देखिए कहीं दिख रही सिलाई, यहाँ पर अब सिलाई बिल्कुल भी नहीं दिख रही होगी। और कुछ इस तरीके से हमारी ये आई है बैक साइड में। देखिए बैक साइड में बिल्कुल फिनिशिंग के साथ। तो अब हम क्या करेंगे, अब देखिए हमको क्या करना है, अब मैं आपको बताऊं। तो देखिए इस तरीके से गला हमारा आया है। अब हम दामन को मतलब नीचे बॉटम को फोल्ड कर लेंगे। जो निशान लगा है हमारे, जितना फोल्ड छोड़ रखा है उतना हमको फोल्ड कर लेना है। बॉटम जो है आप पौन इंच ही फोल्ड कर सकते हैं। तो इसका मार्जिन हमने बैक में छोड़ा था तो बैक में हम इसको छोड़ देते हैं। तो बहुत से लोग सामने में छोड़ते हैं मार्जिन, तो जैसा आपकी तरफ छोड़ा जाता है वैसा आप छोड़ सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। इसको बराबर करना है, बराबर करने के बाद मोड़ लेंगे। तो ये हमारा फाइनली blouse जो है वो कंप्लीट हो गया। अब इसमें क्या होगा, इसमें तुरपाई होगी सामने में, आस्तीन में तुरपाई होगी, बॉटम में तुरपाई होगी और यहाँ पर जो है काज बटन होंगे। तो इस तरीके से आप बना सकते हैं। तो ये वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन ऑल पे जरूर ही क्लिक कर लें। तो फिर दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।